पुलिस ने 24 गंटे में किया अंदे कतल का परदा फास जब रन अबैस संबंद बनाने के कारण भावीने की देवर की हत्या बढ़वा थाना चेतर के अंदर के ग्याम कठूत इससित नहर में एक युवक का शब मिलने की सूजना मिली थी जिसके बाद पुलिस ने अग्यात युवक का शब नहर से निकाल कर उसकी पहचान की गई जिसके बाद एस पी सुनिल कुमार पांड डेस डीयोपी सेलेंदर कुमार सिर्वास्तव के निर्देशन में टी आई अनिल यादब ने परताल करने के बाद मिलतक युवक की फोटो आस पास के थाना चेतरों में भिजवाई जिस पर मिरतक की पैचान गिसिया पिता नानिया मानकर निवासी ग्राम भटूली थाना कहरी के रूप में हुई थाना प्रवारी याद अबने ग्राम भटूली में ग्राम वासियों से काफी जोजबूज एवं गोपनी आता के तोर पर पुस्ताच की जिसके बाद ये इस पर ठुगा के गिसिया अपनी भावी बसुबाई के साथ जवर्जस्तिय वैस संबंद बनाना चाहता था मृतक का भाई पूनिया शारीरी के वं मांसिक रूप से कमजोर होने से मृतक अपनी भावी पर दवाब बना कर जादी करता था इस पर पुलिस जवरा मृतक की भावी बसुबाई से काफी सक्ती के साथ बारीकी से पुस्ताच की गई तो उसने बताई कि देवर की प्रतारना सितंगा कर अपनी बहन नानी भाई एवं भाई की लड़के मुकेस के साथ मिलकर इसकी हत्या करने की योजना बनाई मृतक देवर को नानी भाई के गाउं अगर वाड़ा बहला फुसला कर पैदल ले गई तता बापसी में अपनी बहन नानी भाई बतीजी मुकेस के साथ स्याम को नहर किनारे बैटकर जोजना के मुताबिक मुकेस ने मुकाद दिखते ही कले की में रस्ती डाल दी एवं दोनों बहनों ने मिलकर पाउं पकर दिये वर शब नहर में फेक कर भाग गए पुलिस ने 24 गंटे के अंदर इस अंदे कत्र का फर्दापास कर छेतर में होने वाली इस तरह की अप्रादियों की रुपतां के लिए कारगर कदम उठाया है वहीं अप्रादियों को सला झाल